Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है ADVERTISEMENT WRITI. और ADVERTISEMENT WRITI के क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि एडवर्टीजमेंट क्या है, एडवर्टीजमेंट के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं और एडवर्टीजमेंट के फॉर्मेट हम कैसे तैयार करते हैं, एग्जाम्पल सहित आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि एडवर्टीजमेंट होता क्या है। दुनिया में ढेर सारे प्रोडक्ट्स है, ढेर सारे सर्विसेज है और इन प्रोडक्ट्स को, इन सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए एक चीज़ की आवश्यकता होती है, वो होती है एडवर्टीजमेंट की। तो यही होता है एडवर्टीजमेंट। जैसे किसी को कार बेचनी हो, किसी को बाइक बेचनी हो, किसी को कपड़े बेचनी हो, किसी को कोर्सेज बेचने हो या किसी भी संस्थान को अपना प्रोडक्ट का प्रचार प्रसार करना हो, मूवीज़ को अपने मूवी को बढ़ावा देना हो, तो वो इन सारी चीज़ों को प्रमोट करने के लिए एडवर्टीजमेंट का सहारा लेते हैं। यही होता है एडवर्टीजमेंट। यदि आपको किसी भी तरह की जॉब चाहिए या किसी को जॉब करने वाले की ज़रूरत हो तो भी वो किसका सहारा लेते हैं, वो भी एडवर्टीजमेंट का सहारा लेते हैं। यदि आपकी कोई वस्तु गुम हो जाती है या यदि आप किसी का वस्तु पा जाते हैं तो भी आप एडवर्टीजमेंट का सहारा लेते हैं। इसके अलावा यदि किसी लड़के को शादी के लिए लड़की चाहिए या फिर किसी लड़की को शादी के लिए लड़के चाहिए तो भी वो इस चीज़ का सहारा लेते हैं और वो है एडवर्टीजमेंट का। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे एक भाई साहब है, यदि इनको शादी करनी है और ये ढूंढ रहे हैं किसी ऐसे लड़की को जो काफ़ी सुंदर हो, जो सुशील हो, ज्ञानवान हो, एजुकेटेड हो, तो ये सारी चीज़ें मेंशन करेंगे कि मुझे शादी के लिए इस इस टाइप की लड़की चाहिए। वैसे यदि कोई लड़की है, उसे अच्छे लड़के की आवश्यकता है शादी के लिए, तो वो भी वो सारी चीज़ें मेंशन करेगी कि मुझे एक हैंडसम लड़का चाहिए, पढ़ा लिखा लड़का चाहिए और ऐसा लड़का चाहिए जिसकी सैलरी अच्छी खासी हो। तो ये होता है एडवर्टीजमेंट। यानी सिंपल सी बात करें तो ADVERTISEMENT जो होता है ये किसी प्रोडक्ट, सर्विस, इवेंट, इन सारी चीज़ों को प्रमोट करने का एक साधन है। यदि हम इसकी परिभाषा की बात करें तो सिंपल सी परिभाषा है, ADVERTISEMENT is generally considered a public communication that promotes a product, service, brand और इवेंट। अब हम देखने वाले हैं कि एडवर्टीजमेंट जो होते हैं इसके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। तो एडवर्टीजमेंट के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं? एडवर्टीजमेंट के मुख्य रूप से दो टाइप्स होते हैं और वो होते हैं classified ads and commercial ads. Classified ads जो होते हैं इनमें से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और कमर्शियल एड्स से आपके क्वेश्चंस जो है वो एग्जाम में नहीं पूछे जाते। तो देख लेते हैं क्लासिफाइड एड्स क्या होते हैं एंड कॉमर्शियल एड्स क्या होते हैं।
तो क्लासिफाइड एड्स की यदि हम बात करें तो ये एकदम सिंपल सा एड है, बहुत ही नॉर्मल होता है और ये जनरल लोगों के लिए, जनरल पीपल के लिए है और इसके लिए वर्ड्स लिमिटेशन है, 50 वर्ड्स के आसपास आपको इसे लिखने होते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं लिख सकते। यानी ये उतना अट्रैक्टिव भी नहीं होता, दिखने में भी उतना सुंदर नहीं होता है जैसा कि आप देख सकते हैं। कॉमर्शियल एड की यदि हम बात करें तो कॉमर्शियल एड जो है दिखने में काफ़ी अट्रैक्टिव होता है, ये एक्सपेंसिव होता है, इसमें वर्ड लिमिटेशंस नहीं होते हैं, यानी हम 50 वर्ड से भी ज़्यादा वर्ड्स का यूज़ कर सकते हैं, दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो आपके क्लासिफाइड एड्स से ही आएंगे। तो अब हम देखने वाले हैं क्लासिफाइड एड्स के बारे में। क्लासिफाइड एड्स की यदि बात करें तो इसके 7 टाइप्स होते हैं और इन्हीं में से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उनमें से ये है situation vacant, situation wanted, lost and found, for sale, to let, accommodation wanted and matrimonial. तो इतने हैं आपके क्लासिफाइड एड्स। तो इनमें से आपके जो है फाइव, शुरू के जो फाइव जो है इनमें से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसके बारे में हम एग्जाम्पल सहित चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आखिर ये होते क्या है। सिचुएशन वेकेंट, वेकेंट का मतलब क्या होता है? वेकेंट का मतलब होता है खाली, यानी जहां पे कोई पोस्ट खाली हो वहां पे हम सिचुएशन वेकेंट का एड देते हैं। तो वो जो एड होता है वो होता है सिचुएशन वेकेंट। ये किसके द्वारा लिखा जाएगा? ये ऑनर के द्वारा लिखा जाएगा, यानी जिसे जॉब करने वाले की जरूरत हो। अब जॉब करने वाले की जरूरत किसे होती है? जिसके पास कोई इंस्टीट्यूट हो, कोई संस्थान हो, दुकान हो, या जिनको किसी भी तरह का काम हो, उनको जो है जरूरत रहती है एम्प्लॉय की, यानी जिनको एम्प्लॉय की जरूरत हो, जॉब करने वाले की जरूरत हो, वो देते हैं एड। तो वो होता है सिचुएशन वेकेंट। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपका एक स्कूल है और उस स्कूल में english के टीचर की जरूरत है, यानी english के जो टीचर है उनका जो पोस्ट है वो खाली है। तो वहाँ के जो ऑनर रहेंगे, वहाँ के डायरेक्टर रहेंगे या फिर वहाँ के प्रिंसिपल रहेंगे, वो एक ऐड देंगे। तो उस ऐड में वो मेंशन करेंगे, क्या मेंशन करेंगे कि हमारे स्कूल में english के टीचर की ज़रूरत है, इसके लिए ये ये सैलरी रहेगी, इतना एक्सपीरियंस होना चाहिए, इतनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मेंशन करेंगे। तो ये जो लिखा जाएगा किनके द्वारा? एम्प्लॉयर के द्वारा। एम्प्लॉयर के द्वारा ये लिखा जाएगा या प्रिंसिपल के द्वारा लिखा जाएगा या फिर वहाँ के डायरेक्टर के द्वारा लिखा जाएगा। तो ये होता है सिचुएशन वेकेंट। सिचुएशन वांटेड की यदि हम बात करें तो वांटेड जो होता है, वांटेड मीन्स चाहना। अब जिसको जॉब की जरूरत हो, जिसे जॉब करने की जरूरत हो, वो लिखेंगे एड, तो वो होगा सिचुएशन वांटेड। यानी जैसे कि कोई टीचर है जो खाली है, जिनके पास जॉब नहीं है, उसे जॉब की ज़रूरत है, वो काम करना चाहता है, तो वो क्या करेंगे, वो एक ऐड देंगे, तो ये होगा सिचुएशन वांटेड। तो ये किसके द्वारा लिखा जाता है, जॉब सीकर के द्वारा, जिसे जॉब की ज़रूरत हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए यदि कोई रिसेप्शनिस्ट के लिए रेडी है, वो काम करना चाहता है रिसेप्शनिस्ट का और उसे जॉब नहीं मिल रही है, तो वो क्या करेंगे, वो ऐड देंगे कि मैं जो है रिसेप्शनिस्ट का काम बहुत अच्छे से कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, तो उसके द्वारा जो लिखा जाएगा वो होता है सिचुएशन वांटेड। नेक्स्ट है लॉस्ट एंड फाउंड का। लॉस्ट एंड फाउंड सिंपल सी बात है कि यदि आपकी कोई वस्तु गुम हो जाती है या यदि आप कोई वस्तु पा जाते हैं, तब आप जो ऐड देंगे वो होता है लॉस्ट एंड फाउंड का। दुनिया में ऐसे ईमानदार लोग बहुत कम ही होते हैं जो फाउंड होने पे ऐड देंगे। यानी यदि आपके पास मोबाइल आ गया, किसी का मोबाइल आपने पा लिया है, तो क्या आप बताएंगे कि हाँ मेरे पास किसी का मोबाइल मिला है, ईमानदारी से ले करके चले जाओ? बहुत कम ही होते हैं, है ना, दुनिया में। तो लॉस्ट एंड फाउंड में लॉस्ट वाले लोग हैं बहुत ज़्यादा होते हैं जो लिखाएंगे, जो ऐड देंगे लॉस्ट वाले, लेकिन फाउंड वाले में बहुत ही कम मिलेंगे जो ईमानदारी से कहेंगे कि हाँ मैंने किसी का मोबाइल पाया है, लेके चले जाओ। तो ये होता है लॉस्ट एंड फाउंड। नेक्स्ट होता है for sale. For sale it means यदि आपको कोई प्रॉपर्टी बेचनी हो, घर बेचना हो या कोई भी चीज़ें आपको बेचनी हो, तब आप फॉर सेल के अंतर्गत ऐड देंगे। टू लेट, टू लेट क्या होता है भाई? तो टू लेट की यदि हम बात करें तो यदि आपके पास बिल्डिंग है, हाउस है, घर है या आपके पास रूम है और आप चाहते हैं कि आप उस चीज़ को किराए पे दो, तब आप क्या करेंगे, आप जो है टू लेट में यानी टू लेट लिखवाएंगे, यानी it means ये होगा आपका ऐड देने के लिए कि आप जो है एक मालिक हो, ऑनर हो और आप किराएदार ढूंढ रहे हो, टेनेंट्स ढूंढ रहे हो, तो आप जो ऐड दोगे वो होता है टू लेट। उसका जस्ट उल्टा होता है अकोमोडेशन वांटेड, यानी यदि कोई व्यक्ति है, यदि उसे रूम चाहिए, घर चाहिए ऑफिस के लिए या रहने के लिए, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, वो अकोमोडेशन वांटेड, ये वो यदि लिखते हैं जिनको ज़रूरत है रूम की, घर की, हाउस की, तो वो जो लिखेंगे वो होता है अकोमोडेशन वांटेड। उसके बाद आता है मैट्रिमोनियल। मैट्रिमोनियल इट मीन्स वैवाहिक, यानी किसी लड़के को शादी करने के लिए लड़की चाहिए या किसी लड़की को शादी करने के लिए लड़का चाहिए, तो वो यदि वो ऐड देते हैं तो वो होता है मैट्रिमोनियल। इस तरह से क्लासिफाइड एड्स के सेवन टाइप्स के बारे में आज हमने चर्चा कर ली है। अब हम देखने वाले हैं कि इसके फॉर्मेट हम कैसे तैयार करें। तो इसका जो फॉर्मेट होगा वो बहुत ही आसान होता है। आपको सबसे पहले एक बॉक्स तैयार करना है और उस बॉक्स के अंदर सबसे ऊपर में आपको लिखना है हेडिंग। अब हेडिंग क्या होता है, तो हेडिंग यही होगा जैसे situation vacant, situation wanted, lost and found, यही आपका हेडिंग बनेगा। अब हेडिंग के बाद हम लिखेंगे बॉडी, बॉडी या फिर कंटेंट। अब ये जो कंटेंट होगा ये रहेगा 50 वर्ड्स में, 50 वर्ड्स से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, लगभग 50 वर्ड्स के आसपास ही होने चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, सिंपल लिखना है, लैंग्वेज अच्छा अच्छी होनी चाहिए और जो भी चीज़ें हैं, जो आवश्यक चीज़ें हैं, वो जानकारी इसमें मेंशन होनी चाहिए। और लास्ट में आप लिखेंगे कॉन्टैक्ट पर्सन। अब जो चीज़ें हैं, जो भी लोग हैं, वो यदि कॉन्टैक्ट करेंगे तो वो कैसे करेंगे, तो कॉन्टैक्ट पर्सन होना चाहिए, यानी आपका प्लेस होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए या फिर ईमेल आईडी होना चाहिए। इन तीनों में से कोई भी चीज़ें होनी चाहिए ताकि सामने वाला आपसे कॉन्टैक्ट कर सके। तो ये सिंपल सा आपका फॉर्मेट तैयार हो गया। अब उसके बाद हम देख लेते हैं एग्जाम्पल सहित कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और एक-एक बार हम थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसे सिचुएशन वैकेंट की यदि हम बात करें तो सिचुएशन वैकेंट यानी जिनको जॉब करने वाले की ज़रूरत है। अब जॉब करने वाले की ज़रूरत है तो वो तो चाहेंगे ना कि क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, यानी बॉडी में क्या-क्या कंटेंट होने चाहिए, तो वो मेंशन करेंगे क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, एक्सपीरियंस क्या होनी चाहिए, सैलरी क्या होनी चाहिए, मेल या फिर फीमेल किसको वो प्रेफरेंस दे रहे हैं, अदर स्किल्स है या नहीं, बात करने की स्किल्स है या नहीं, english बोलने की स्किल्स है या नहीं, या हिंदी बोलने की स्किल्स है या नहीं, तो वो सारी चीज़ें वो क्या करेंगे, इस बॉडी में वो सारी चीज़ें 50 वर्ड्स में मेंशन करेंगे कि हमें जॉब सीकर की आवश्यकता है, इस इस पोस्ट पे जॉब करने वाले की ज़रूरत है और उसके लिए ये ये चीज़ें आवश्यक है। तो ये होता है अपना सिचुएशन वैकेंट का। अब ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसमें ऐसा पूछा जा सकता है, यू आर मुकेश और Reena, general manager of hotel Yellow Park Delhi, you need a receptionist for your hotel, draft an advertisement in not more than 50 words to be published in Hindustan Times Lucknow, calling for application. तो इस तरह से जो है आपके क्वेश्चंस आएंगे और इन्हीं के अकॉर्डिंग आपको क्या लिखने हैं, इन्हीं के अकॉर्डिंग आपको ADVERTISEMENT लिखने होते हैं। तो ये आपका हेडिंग हो जाएगा सिचुएशन वेकेंट, और उसके बाद जो भी चीज़ें आपको कही जा रही है, जैसा आपको नाम दिया जा रहा है, जिस जगह आपको जैसा एड्रेस दिया जा रहा है, इसके अकॉर्डिंग आपको एग्जाम में लिखने हैं। तो जैसा आपको लिखा दिया जा रहा है, जो भी चीज़ें बताई जा रही है वैसे आपको लिखने हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा गया है not more than 50 words, 50 words से ज़्यादा नहीं लिखना। यदि दिया रहेगा, नहीं भी दिया रहेगा तो भी आपको याद रखनी है कि आप 50 वर्ड्स से ज़्यादा का यूज़ नहीं करेंगे, 50 वर्ड्स के आसपास ही लिखेंगे। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा, जैसे कि आप बॉक्स बनाएंगे, फिर आप जो है हेडिंग देंगे, फिर कंटेंट तैयार करेंगे यानी बॉडी बनाएंगे, उसके बाद फिर आप यहाँ पे कांटेक्ट या वहाँ का एड्रेस, ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर, जो भी चीज़ें हैं आप उसे डिटेल में देंगे। तो ये रहा सिचुएशन वेकेंट का। अब हम देख लेते हैं सिचुएशन वांटेड का, यानी किसी को जॉब की ज़रूरत हो तब वो क्या लिखेंगे, वो सिचुएशन वांटेड लिखेंगे। तो आपके जो क्वेश्चन है, क्वेश्चंस है वो इस तरह से आएंगे आपके एग्जाम में, और इसके जो आंसर है वो आप इस तरह से लिख सकते हैं सिचुएशन वांटेड का।
अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं फॉर सेल के लिए आ सकता है कि आपको कोई प्रोडक्ट है उसको आपको बेचना हो, किसी प्रोडक्ट को प्रमोट करना हो, किस तरह से बेचना है, कैसे बेचना है, प्राइस किस कितने प्राइस पे आप बेच सकते हैं, जो भी चीज़ें हैं उस प्रोडक्ट को यदि आप बेचना चाहते हैं उस प्रोडक्ट की क्वालिटी, कितने वर्ष हुए हैं, उसका टाइम ड्यूरेशन, जो भी चीज़ें हैं, उसकी स्थिति कैसी है, किस तरह से है, वो सारी चीज़ें आप क्या करेंगे, मेंशन करेंगे और आपके जो क्वेश्चन है वो इस तरह से आएंगे और आंसर आप इस तरह से देंगे। तो ये होता है फॉर सेल के लिए। नेक्स्ट देख लेते हैं लॉस्ट एंड फाउंड। यदि आपकी कोई वस्तु गुम गई है या आपने किसी दूसरे की वस्तु पा ली है, चाहे बस में है, चाहे ऑफिस में, ट्रेवल के दौरान, चाहे सड़क पे, तो आप जो है इन सारी चीज़ों को मेंशन कर सकते हैं जैसा आपको क्वेश्चन दिया गया है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से होगा लॉस्ट एंड फाउंड का। यदि आपने कोई चीज़ गुमा दी है या आपको कोई नई नई चीज़ किसी दूसरे की कोई चीज़ मिल गई है तो आप जो है इस तरह से दे सकते हैं। बस याद रखिए सबसे ऊपर में आपका हेडिंग, फिर कंटेंट या बॉडी, उसके बाद कॉन्टैक्ट। तो ये हो गया फॉर सेल का। उसके बाद हम देख लेते हैं लेट एंड फाउंड का, टू लेट का। ये हो गया टू लेट। टू लेट के बारे में यदि बात करें तो टू लेट इट मीन्स यदि आपके पास बिल्डिंग है, आपके पास कोई जगह है, आपके पास रूम है, हाउस है और आप उसे किराए पे देना चाहते हैं, तब आप क्या करेंगे, टू लेट के अंतर्गत ऐड देंगे। तो ये आपके जो क्वेश्चन है वो इस तरह से पूछे जाएंगे और इसका जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से होगा टू लेट का। तो इस तरह से यदि हम बात करें कि जो एडवर्टीजमेंट है वो क्या होता है, किस तरह से होता है, कैसे लिखे ताकि पूरे के पूरे नंबर मिले, इसके बारे में मैंने आपको एग्जाम्पल सहित बता दिए हैं। और ये ऐसे एग्जाम्पल है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और बाकी के जो दो है वो अक्सर एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने उसका एग्जाम्पल उन, उनके जो एग्जाम्पल्स है वो नहीं दिए हैं। आशा करता हूँ कि आप समझ गए हैं कि एडवर्टीजमेंट क्या होता है, एडवर्टीजमेंट के फॉर्मेट कैसे तैयार किए जाते हैं, एडवर्टीजमेंट के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं और कौन-कौन से एडवर्टीजमेंट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दिलाने के लिए हमारी टीम लगातार लगी हुई है और हमेशा आपको वीडियोस प्रोवाइड करते जा रहे हैं। आशा करता हूं कि आप हमारे वीडियो को देख करके काफ़ी इंजॉय कर रहे होंगे, आपको वीडियो लेक्चर काफ़ी अच्छे से समझ आ रहे होंगे। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।